Hello, hello everyone. This is your mentor Ekta. I welcome you all on YouTube platform of CCA ACADEMY. CCA ACADEMY के YouTube platform पर आपका हार्दिक स्वागत करती हूँ मैं, और हम यहाँ पर करते हैं पेपर वन के मॉक टेस्ट डिस्कस, राइट। तो ये जो मॉक टेस्ट हैं ये आपके लिए किस तरह से हेल्पफुल रहेंगे वो थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं। आ, ये जो मॉक टेस्ट हैं ये आपको अपने एलिमिनेशन के लिए जो है बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल रहेंगे, राइट। मान लो आपके पास चार ऑप्शन हैं तो उनमें से तीन ऑप्शन को अगर आप एलिमिनेट कर पाओ, उनके बारे में जानकारी हो तो आप सही ऑप्शन को टिक कर सकते हो। यही जो है मेनली पढ़ने का जो है पर्पस है यहाँ पे। साथ में आपने कितना जो है तैयारी की है वो सब कुछ जो है मॉक टेस्ट के थ्रू हम आंकलन कर सकते हैं। चलिए पहले 15 क्वेश्चन हमारे national and international current affair के रहेंगे। नेक्स्ट 15 क्वेश्चन हिमाचल जी के, next ten Hindi and next ten English के। शुरुआत करते हैं, ये मई मंथ के करंट अफेयर हैं। In which city was the second edition of India Australia Indonesia trilateral maritime security workshop TMSW held? Bharat Australia Indonesia त्रिपक्षीय समुद्री सुरक्षा कार्यशाला का दूसरा संस्करण किस शहर में आयोजित किया गया? तो ये किया गया है कोची में, जो कि कौन सी स्टेट में पड़ता है? केरला में पड़ता है। Second question, in which country has the world highest competitive swimming pool been opened? तो विश्व का सबसे ऊंचा प्रतियोगी प्रतियोगी स्विमिंग पूल किस देश में प्रारंभ हुआ है? ये हुआ है भूटान में, हमारे पड़ोसी देश में। Third question, recently Sanjeev Puri has been appointed as the new president of the Confederation of Indian Industry CII for 2024-25. Where is its headquarter located? तो पूछा गया है कि ये जो मुख्यालय है भारतीय उद्योग परिसंघ यानी कॉन्फेडरेशन ऑफ इंडियन इंडस्ट्री, इसका मुख्यालय कहाँ है? इसके नए प्रेसिडेंट नियुक्त किए गए हैं संजीव पुरी। इसका मुख्यालय है न्यू दिल्ली में। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट रहेगा। Fourth question, in which year was World Bee Day celebrated celebrated every year on 20 May announced by the United Nation? तो ये जो है बोला गया है कि 20 मई को मनाया जाता है अंतरराष्ट्रीय वी डे यानी मधुमक्खी दिवस, है ना, विश्व मधुमक्खी दिवस 20 मई को मनाया जाता है। कब से ये मनाया जा रहा है? तो यूएन ने, संयुक्त राष्ट्र संघ ने जो है इसकी डिक्लेरेशन की थी दिसंबर 2017 से, तो बी ऑप्शन करेक्ट रहेगा। Fifth question, who was the first Indian citizen to fly in space?
अंतरिक्ष में उड़ान भरने वाले पहले भारतीय नागरिक थे। राकेश शर्मा इनका नाम है। डी ऑप्शन करेक्ट रहेगा। Sixth question, President Ebrahim Raisi died in a helicopter crash recently. He was the president of which country? हाल ही में एक हेलीकॉप्टर दुर्घटना में राष्ट्रपति इब्राहिम रईसी की मौत हो गई है। वह किस देश के राष्ट्रपति थे? तो ईरान के राष्ट्रपति थे। इंपॉर्टेंट है, हम चाबहार पोर्ट पढ़ते हैं, right, golden gate to Middle Asia, तो वो सब कुछ ईरान में ही है, राइट। तो ईरान के राष्ट्रपति क्या नाम था इनका? इनका नाम था इब्राहिम रईसी। इनकी जो है हेलीकॉप्टर दुर्घटना में मृत्यु हो गई है। सेवेंथ क्वेश्चन, गोपी थोटाकुरा, है ना, Thotakura became the first Indian space tourist to go to the space on Blue Origin NS-25 mission. Which state is he from? Gopi Thotakura Blue Origin के NS-25 mission पर अंतरिक्ष में जाने वाले पहले भारतीय अंतरिक्ष पर्यटक बन गए हैं। वे किस राज्य से हैं? तो ये आंध्र प्रदेश के हैं। सी ऑप्शन करेक्ट है। Who has recently been honored with the PSU Samarpan Award? हाल ही में किसे PSU समर्पण अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो इनका नाम है हेमंत खत्री, है ना। Ninth question, recently which country has handed over the first consignment of 27,000 AK-203 assault rifle to the Indian Army? हाल ही में किस देश ने 27,000 AK-203 assault राइफलों की पहली खेप भारतीय सेना को सौंपी है? तो ये रशिया से, right. Tenth question, recently the Indian Council of Medical Research ICMR expressed concern over packaged food and health. It is funded by which ministry? तो पूछा गया है जो ICMR है वो उसको जो है कौन वित्त सहायता प्रदान करता है, वित्त पोषण कौन देता है? ICMR को मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ जो है, आ, जो है आ, वो करता है फंड। और साथ में आपको जानकारी के लिए बता दें, अभी के लिए हम डिस्कस कर ही लें, तो हमारे यूनियन मिनिस्टर कौन बन चुके हैं? हेल्थ मिनिस्टर जय प्रकाश नड्डा जी, जेपी नड्डा जी, जो कि हिमाचल से बिलोंग करते हैं। ओके, तो वो जो है मिनिस्टर, हेल्थ मिनिस्टर यूनियन के बन चुके हैं। Eleventh question, according to the World Wildlife Crime Report 2024, who has the highest involvement in illegal animal trade? विश्व जन, जन वन्य जीव अपराध रिपोर्ट 2024 के अनुसार किसकी भागीदारी अवैध पशु व्यापार में सर्वाधिक है? तो जो राइनोसोरस हॉर्न है होता है, एक सींग वाला गैंडे का एक सींग, उसी की जो है अवैध जो है व्यापार ज्यादा किया जाता है। किसके अकॉर्डिंग ये रिपोर्ट है? World wildlife crime report के अनुसार।
Twelfth question, by which constitutional amendment act the subject of protection of forest and wild animal and bird was transferred to the concurrent list? किस संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा वनों और जंगली जानवरों और पक्षियों के संरक्षण के विषय में समवर्ती सूची में स्थानांतरित कर दिया गया? तो ये 1976 में जो हुई थी बयालीसवां संविधान संशोधन, उसी के तहत जो है इस प्रोटेक्शन को जो है कंकरेंट लिस्ट यानी समवर्ती सूची में लाया गया था। Thirteenth question, Andrej Plenkovic Plenkovic has recently been reappointed as the Prime Minister of which country? हाल ही में आंद्रेज प्लेंकोविक को किस देश का पुनः प्रधानमंत्री नियुक्त किया गया है? तो ये जो है क्रोएशिया, सी ऑप्शन करेक्ट रहेगा, क्रोएशिया के प्रधानमंत्री बने हैं। Fourteen question, according to global research firm Statista, which country is on top in term of fintech unicorn? तो विश्व शोध फर्म स्टैटिस्टिका के अनुसार फिनटेक यूनिकॉर्न के मामले में कौन सा देश शीर्ष पर है? तो ये है अमेरिका। अमेरिका के पास सबसे ज्यादा यूनिकॉर्न है। और यूनिकॉर्न किसके लिए दिए जाते हैं? तो वो दिए जाते हैं स्टार्टअप्स के लिए, है ना। Fifteen question, Mahatma Gandhi University MGU has secured top position in the Asia University rankings of Times Higher Education across the country. तो इससे जो है महात्मा गांधी यूनिवर्सिटी को थर्ड रैंक मिला है पूरे एशिया में, एशिया यूनिवर्सिटी रैंकिंग में टाइम्स हायर एजुकेशन के अकॉर्डिंग। चलिए अब देखते हैं फिफ्टीन क्वेश्चन हमारे हिमाचल प्रदेश के। National Academy of Audit and Accounts is located in, तो ये जो है कहाँ लोकेटेड है? एरो इसका नाम है, राइट, एरो नाम से ये है, ये शिमला में है। National Academy of Audit and Accounts भी शिमला में है। Seventeen question, which of the following forms of worship are correct? तो यहाँ पे आ, कुछ जो वर्शिप हैं वो किन्हीं त्योहारों के साथ जो है मैच किए गए हैं, जैसे नवाड़ा या नवाड़ा में शिव पूजन किया जाता है, जागरा में शक्ति पूजन किया जाता है और जातर जो होती है वो देवताओं की निकाली जाती है। तो ये सही मैच है, डी ऑप्शन करेक्ट है। Overall literacy rate in Himachal Pradesh during 1981 to 2001 grew by, तो बोला गया है कि 1981 से लेके 2001 तक जो है हिमाचल प्रदेश में कितना साक्षरता दर जो है इंक्रीज हुआ है, तो वो हुआ है लगभग 34.65%, ए ऑप्शन करेक्ट रहेगा। 19 question, at what altitude latitude Himachal Pradesh is located? तो अक्षांश पूछे गए हैं, 30 डिग्री 22 मिनट उत्तरी अक्षांश से लेके 33 मिनट बाईस, 33 डिग्री 22 मिनट, 30 डिग्री 22 मिनट से लेके 33 डिग्री 22 मिनट नॉर्थ लैटिट्यूड यानी उत्तरी अक्षांश में हिमाचल प्रदेश की लोकेशन है। Twentieth question, which state is situated in the west of Himachal Pradesh? Himachal Pradesh के पश्चिम में कौन सा जो है राज्य है? वो है पंजाब।
What is the total length of boundary of Himachal Pradesh which touches the boundary of J&K, Punjab, Haryana and Uttarakhand? तो पूछा गया है कि J and K, Punjab, Haryana और उत्तराखंड के साथ कितना किलोमीटर जो है हिमाचल प्रदेश की बाउंड्री टच करती है, तो वो लगभग 970 kilometre. Okay, for uplifting scheduled caste, what percentage of total budget is allocated to special component plan? SCP को कितना जो है बजट लोकेट किया गया था, तो वो है 11%। HP Parents and Dependent Look After Act was enacted in the year. तो Himachal Pradesh Parents and Dependent Look After Act कब आया था? 2001 में आया था। When was the Consumer Protection Act enforced in Himachal Pradesh? Consumer यानी ग्राहकों के जो सुरक्षा का एक्ट आया था वो कब आया था? 20 जुलाई 1987। सी ऑप्शन करेक्ट रहेगा। Which native provinces joined Theog Tehsil of Mahasu district in 1948? तो ठियोग तहसील जो है महासू डिस्ट्रिक्ट की बनाने के लिए 1948 में कौन-कौन से जो प्रोविंसेस हैं, प्रांत थे, वो जोड़े गए थे। उनका नाम था ठियोग, घुंड, रतेश और some part of Balsan. Balsan, Ratesh, Ghund और ठियोग को मिला के जो है ठियोग तहसील बनाई गई थी महासू डिस्ट्रिक्ट की। और ये जो महासू डिस्ट्रिक्ट है ये कब हिमाचल प्रदेश में जुड़ी थी? 1948 में। ओके, सिरमौर, मंडी, महासू और चंबा चार जिले बने थे उस वक्त, है ना। 26 question, according to a legend, Tatapani hot water spring came into being as Saint Jagadambini dig them out to entertain his guest king. तो बोला गया है कि जो ताता पानी है वो ऋषि जगदम्बिनी ने खोदा था और वो कौन से ऐसे गेस्ट किंग आए थे उनके जिनके लिए जो है उन्होंने ये बनाया था ताता पानी हॉट वाटर स्प्रिंग। तो सहस्त्रार्जुन, सहस्त्रार्जुन आए थे और उन्हीं के जो आओ भगत के लिए जो है जगदम्बिनी ऋषि ने एक, उम, ताता पानी जो हॉट वाटर स्प्रिंग है वो खोजा था और वहां से गर्म पानी निकला था। Right, twenty seventh question, in 1805 AD the battle of Mahal Moria, Gorkha commander Amar Singh Thapa with an army of 40,000 soldier defeated. तो किसने महल मोरिया के युद्ध में हराया था? अ, संसार चंद को हराया था जी गोरखा कमांडर अमर सिंह थापा ने 1805 में। 28, in order to avenge his defeat Maharaja Sansar Chand sought the help of following ruler to defeat Gorkha. तो यहाँ पे पूछा गया है कि जब महाराजा संसार चंद ने गोरखाओं से हार गए थे तो उन्होंने फिर किसे जो है बुलाया था अपनी हेल्प के लिए? तो उन्होंने बुलाया था महाराजा रणजीत सिंह को। ये ऑप्शन करेक्ट रहेगा। The main gate of Kangra fort has been named after. तो जो महा-, कांगड़ा का किला है उसका मेन गेट है वो किसके नाम पे बनाया गया है? उन्हीं के नाम पे, महाराजा रणजीत सिंह के नाम पे। उन्होंने जब 1809 में महाराजा संसार चंद के साथ ज्वालामुखी संधि की थी तो उसी के तहत महाराजा संसार चंद ने रण, महाराजा रणजीत सिंह को जो है कांगड़ा किला दे दिया था और छियासठ गाँव भी साथ में तोहफे में दिए थे गोरखाओं को हराने के लिए, गोरखाओं से लड़ने के लिए। On twelfth May 1857 Mr. Bernard reached Shimla and broke the news of revolt at Barrackpore in West Bengal to General Anson in Shimla. तो बोला गया है कि जब अठारह सौ सत्तावन की क्रांति शुरू हुई थी बैरकपुर से 12 मई अठारह सौ सत्तावन को मिस्टर वेरनार्ड जो हैं शिमला आए थे और शिमला में उस वक्त थे जनरल आंसन। उनको जो है उन्होंने बताया था कि क्रांति जो है शुरू हो गई है और ये क्या ये स्टेटमेंट सही है या नहीं है ये पूछा गया है। तो ये सही है, मिस्टर बर्नार्ड जो है ये संदेश लेके आए थे। थर्टीएथ ही क्वेश्चन है, ये स्टेटमेंट का मैंने ऐसे ही ऐड कर दिया था। In order to escape the wrath of revolutionaries in Shimla the Britisher fled from Shimla to took shelter at. तो जब ये घटना हुई थी, ये आए थे कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति शुरू हो गई है, तो जो भी शिमला में ब्रिटिशर्स थे उन्होंने जो है कहाँ शेल्टर ली थी, कहाँ पनाह ली थी उन्होंने, तो जुनगा के राजा और क्योंथल है ना, क्योंथल था उस वक्त वहां, जुनगा क्योंथल वगैरह साथ में ही थे, तो जुनगा में उन्होंने जो है शरण ली थी। ओके, अब देखते हैं टेन क्वेश्चन हिंदी के। तो घड़ों पानी पड़ना, ये मुहावरे का अर्थ क्या है? तो इसका अर्थ है लज्जित होना। कौन सा वाक्य सही है? तो बकरी और बैल और बकरी घास चरते हैं, बहुवचन है ये, बी ऑप्शन करेक्ट है। स्थावर का विलोम शब्द स्थावर का होता है जंगम, डी ऑप्शन करेक्ट है। चौंतीस और पैंतीस में चार पर्यायवाची दी हैं और इनमें से सही जो है वो चुनना है। विकसित मुख कमल के तरह तरह से, तो इसका होता है प्रफुल्लित, है ना। थकान का पर्यायवाची होगा यहाँ पे कलांती, सी ऑप्शन करेक्ट है। थर्टी सिक्स, जीतने की इच्छा हेतु एक शब्द, तो जीतने की इच्छा यानी जिगीषा, बी ऑप्शन करेक्ट है। तुमन प्रत्यय का प्रयोग निम्नलिखित में से किस अर्थ में होता है? तो तुमन प्रत्यय का प्रयोग जो है चाहिए के अर्थ में होता है, ए ऑप्शन करेक्ट है। राइट, फिर देखते हैं गोंधुम का तद्भव शब्द, तद्भव यानी उसके जैसा, किसके जैसा? संस्कृत के जैसा, है ना, संस्कृत से निकाला हुआ शब्द है और हिंदी में प्रयोग हुआ है। राइट, तो गोंधुम होता है संस्कृत में और इसे हिंदी में कहा जाता है गेहूं, ए ए ऑप्शन करेक्ट है। थर्टी नाइन, सभा में बीसियों लोग थे, इसमें विशेषण का कौन सा भेद है? तो यहाँ पे बीसियों का पता नहीं है ना कितने फिक्स हैं, है ना, जितने भी लोग हो सकते हैं, बीस नहीं बोला ना सभा में बीस लोग थे, नहीं, सभा में बीसियों लोग थे, तो कितने भी हो सकते हैं, तो ये अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण है, डी ऑप्शन करेक्ट है। फोर्टीथ क्वेश्चन, मीरा ने आधा लीटर दूध पी लिया में विशेषण है, तो आधा लीटर दूध पी लिया, यहाँ पे क्वांटिटी बताई जा रही है, परिमाण वाचक ये विशेषण है, सी ऑप्शन करेक्ट है। टेन क्वेश्चन इंग्लिश के देखते थे।
I hit him on the head, article fill करना है, I hit him on the head. Let the match be played by them, तो ये पैसिव सेंटेंस है, इसे एक्टिव में कन्वर्ट करना है। Let them play the match, A option correct है। The publisher is bringing out a revised edition of this book. Out yes fill in the blanks में फिल करना था। नरेशन है, she said to her friend will you help me, तो सेड टू यहाँ पे पास्ट में है, राइट, पास्ट में है ये वाला पोर्शन, तो ये आगे जो है टेंस चेंज होना है, right. Will you help me, तो यहाँ पे सेड टू कन्वर्ट होगा। यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया है तो ask, she asked her friend will you, you second person है, second person according to object. She said to her friend, her friend यानी कोई लड़की भी हो सकती है लड़का भी हो सकता है, यहाँ पे फिक्स नहीं था तो हमने लड़की के अनुसार ही ले लिया। She asked her friend if she would help her, B option correct है। A person who does not believe in any religion, तो उसे कहते हैं अथेइस्ट, बी ऑप्शन करेक्ट है। Right, the day is not for when everybody would like to drink deep from its ocean, यहाँ पे when use होना था। 47 यहाँ पे, अ, कंजंक्शन है और सेंटेंस को जोड़ना है। Music is said to be food for the soul, not only does it give relaxation to our mind but also help you us to forget our sorrows and worries of day to day life. तो आपको ध्यान रखना है नॉट ओनली और बट ऑल्सो इस तरीके से कोइंगली यूज होते हैं, साथ में यूज होते हैं। पहले नॉट ओनली होता है फिर बट ऑल्सो यूज होता है। सी ऑप्शन करेक्ट है। अगर आपको पता होता कि नॉट ओनली बट ऑल्सो इस तरीके से यूज होते हैं कि पहले नॉट ओनली लगेगा फिर बट ऑल्सो, तो यहाँ पे हम डायरेक्टली इसी को देख के ही सेंटेंस के ऑप्शंस देख के ही करेक्ट कर सकते थे। Right, 48 Radha says it is raining heavily, तो यहाँ पे ये है जी प्रेजेंट में, प्रेजेंट में है, इट मीन्स सेंटेंस चेंज नहीं होगा। तो राधा सेज दैट इट होता है थर्ड पर्सन, तो थर्ड पर्सन है, no change in sub, subject object, right, subject, तो that it is raining heavily, tense change नहीं हुआ, बी ऑप्शन करेक्ट है। 49 out of 4 alternative choose the one which best express the meaning of the given word. तो फेलिसिलेटेड का जो है मीनिंग कौन सा हो सकता है, इसका होता है फेलिसिलेट, फेलिसिएट करना, कॉन्ग्रेचुलेट करना, है ना, डी सही है, फेलिसिएटेड। सेक्रेड का सिनोनिम पूछा है तो सेक्रेड का होता है प्रोफेन, है ना, सेक्रेड का सिनोनिम होता है प्रोफेन। ओके, तो हम यहाँ पे डिस्कस कर चुके हैं 50 क्वेश्चन राइट। आई होप आपको जो ये सीरीज है पेपर वन के मॉक टेस्ट की ये हेल्पफुल लग रही होगी। अगर आपको कोई भी क्वेरी होगी तो आपने अकेडमी के इस नंबर पे कांटेक्ट जरूर कर लेना है। आशा करती हूँ आपका आने वाला समय शुभ हो, आपकी तैयारी अच्छी हो रही होगी। मॉक टेस्ट के साथ जो है आप अपनी तैयारी का आंकलन कर सकते हैं कि हमारी कितनी तैयारी है, राइट। चलिए, thank you, thank you so much for watching this video. Like, share और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you for watching.